हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रशांत कुमार स्वागत करता हूं आज के the Hindu vocabulary session में। सेशन शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Heavens Classes को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं ताकि आप लोगों को आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला वर्ड है दोस्तों कन्फाउंड। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया टू प्रूव समबडी और समथिंग रॉन्ग, जिसका हिंदी होता है गलत साबित करना। इसका Synonyms हो गया इनवैलिडेट, निगेट, कॉन्ट्राडिक्ट और काउंटर। सेकेंड वर्ड है दोस्तों स्टल्टीफाई। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया cause to lose enthusiasm and initiative specially as a result of an tedious और रिस्ट्रिक्टिव रूटीन, जिसका हिंदी होता है अवरोध करना। इसका Synonyms हो गया हैम्पर, इम्पीड, ऑब्स्ट्रक्ट और सप्रेस। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों कॉन्स्पिक्यूअस। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग हो गया इजी टू सी और नोटिस, जिसका हिंदी होता है प्रत्यक्ष। इसका Synonyms हो गया नोटिसेबल, प्रोमिनेंट और स्ट्राइकिंग। नेक्स्ट वर्ड है एसेंचुएट। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया टू एम्फेसाइज समथिंग और make to easier to notice, इसका हिंदी होता है अधिक सुस्पष्ट करना। इसका Synonyms हो गया एम्फेसाइज, अंडरस्कोर, हाईलाइट और पॉइंट अप। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों एबोमिनेशन। ये नाउन है। इसका मीनिंग हो गया a thing that causes disgust और लोथिंग, जिसका हिंदी होता है अति घृणा। इसका Synonyms हो गया डिसग्रेस, एट्रोसिटी, ऑब्सेंसिटी और आउटरेज। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों ट्रेवर्स। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया ट्रेवल अक्रॉस और थ्रो, जिसका हिंदी होता है पार जाना। इसका Synonyms हो गया cross, travel over, pass over और गो अक्रॉस। नेक्स्ट वर्ड है स्क्वेंडर। ये वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया to waste money, time E T C in a stupid और केयरलेस वे, जिसका हिंदी होता है धन लुटाना। इसका Synonyms हो गया वेस्ट, मिस स्पेंड और डिसिपेट। अगला वर्ड है वीफ। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। इसका मीनिंग हो गया ए पफ और ब्रेथ ऑफ एयर और स्मोक, जिसका हिंदी होता है झोंका। इसका Synonyms हो गया गस्ट, पफ और ब्लास्ट। नाइन्थ वर्ड है मफल। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया मेक ए साउंड क्वाइटर और लेस डिस्टिंक्ट, जिसका हिंदी होता है आवाज़ दबाना। इसका Synonyms हो गया डैम्पन, डीडन और सप्रेस। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों अपहीवल। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। इसका मीनिंग हो गया ए वायलेंट और सडन चेंज और डिसरप्शन टू समथिंग, जिसका हिंदी होता है उथल पुथल। इसका Synonyms हो गया डिसरप्शन, डिस्टर्बेंस, टर्बुलेंस और ट्रबल।
इलेवेंथ वर्ड है दोस्तों कॉन्टेम्पलेट। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया to think about whether you should do something और how you should do something, जिसका हिंदी होता है विचार करना। इसका Synonyms हो गया कंसीडर, पॉन्डर, रूमिनेट और मेडिटेट। नेक्स्ट वर्ड है डिप्लेशन। यह नाउन है। इसका मीनिंग हो गया the reduction of something by a large amount so that there is not enough left, जिसका हिंदी होता है कमी। इसका Synonyms हो गया एग्जॉशन, रिडक्शन, डिमिन्यूशन और श्रिंकेज। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों इनएविटेबल। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग हो गया that you can not avoid और प्रिवेंट, जिसका हिंदी होता है निश्चित या जो टल ना सके, अटल। इसका Synonyms हो गया अनअवॉइडेबल, सर्टेन, श्योर और अनप्रिवेंटेबल। नेक्स्ट वर्ड है डेसिमेशन। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। इसका मीनिंग हो गया the act of severely damaging something और मेकिंग समथिंग मच वीकर, जिसका हिंदी होता है तबाही। इसका Synonyms हो गया एनिहिलेशन, डिस्ट्रक्शन, डिवास्टेशन और एक्सटर्मिनेशन। आज का लास्ट वर्ड है दोस्तों ड्विंडल। ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। इसका मीनिंग हो गया diminish gradually in size, amount और स्ट्रेंथ, जिसका हिंदी होता है कम होना। इसका Synonyms हो गया डिमिनिश, डिक्रीज, डिक्लाइन और श्रिंक। तो यह था दोस्तों आज का The Hindu vocabulary सेशन, जो आपके किसी भी competitive exam के लिए उपयोगी साबित हो सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो हमारे चैनल Heavens Classes को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में। जय हिंद।